हाँ, तो हिंदी साहित्य के चैप्टर नंबर थ्री पढ़ रहे हैं अपन। ध्यान रखना कि कितने भी कैप्सूल में आपको हर चैप्टर के बना दूंगा, लेकिन जो गद्य खंड हो चाहे वो पद्य काव्यांश हो, उनमें जो व्याख्याएं होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं लगा सकते अपन, क्योंकि बहुत ज़्यादा है। किसी में दस है, किसी में आठ है, किसी में नौ है, किसी में दस से कम नहीं है, किसी में दस, आठ, सात, दस, बारह, पंद्रह। इनमें व्याख्याओं में क्या मोस्ट लगाएंगे, क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं, इसलिए व्याख्याओं को समझ लो, फिर सिर्फ मुझे सुन लो एक बार, है ना। इसमें कोई आपका कुछ घिसता नहीं है, आराम से समझ लो, ऑथेंटिक लैंग्वेज मिल जाएगी और आराम से उसको पहले लिखना मत तो इजीली समझ में आ जाएगा। ये चैप्टर नंबर थ्री अंतरा भाग सेकंड गद्य भाग गद्य खंड का कच्चा चिट्ठा ब्रजमोहन व्यास जी के द्वारा लिखा गया है। प्रश्न उत्तर भी करेंगे, व्याख्या भी करेंगे, कंप्लीट वन शॉट इसके अंदर आपको मिलने वाला है। पहले अपन पूरे पार्ट का सारांश जान लेते हैं एक बार, जैसा कि अपने सिस्टम है कि होता है क्या, इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ेंगे अपन, कि इलाहाबाद नगर पालिका के कार्यपालक है, अधिकारी है कोई, जो अपन एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बोल सकते हैं, उनके पद पर कार्य करते हुए ब्रजमोहन जो है, जिन्होंने ये चैप्टर लिखा है, ब्रजमोहन व्यास ने प्रयाग संग्रहालय के लिए पुरातत्व सामग्री का संकलन और संरक्षण किया था। ठीक है। दूसरी बात, संग्रहालय का नवीन विशाल भवन बनवाया और उसका उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू ने कराया। तत्पश्चात उसकी देखरेख का कार्य डॉक्टर सतीश चंद्र काला को सौंप दिया गया। प्रस्तुत पाठ व्यास जी की आत्मकथा कच्चा चिट्ठा का एक अंश है। लेखक ने इसमें संग्रहालय के लिए पुरातत्व के महत्व की मूर्तियों, मुद्राओं, चित्रों, हस्तलिखित ग्रंथों आदि के संग्रह में आने वाली कठिनाइयों तथा बिना अधिक पैसा खर्च किए इन वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए किए गए प्रयासों का वर्णन इसके अंदर किया है। ठीक है। लेखक ने चतुर्मुख शिव की मूर्ति एक खेत से उठवा ली, किंतु ग्रामवासियों के निवेदन पर लौटा दी। एक बार कौशाम्बी जाने पर खेत की मेड़, समझते हो ना, खेत की जो बाड़ होती है, बाउंड्री, मेड़ पर बोधिसत्व की आठ फुट लंबी बिना सिर की मूर्ति लेखक ने देखी तो खेत की मालकिन बुढ़िया से दो रुपये में वह मूर्ति खरीद ली। इस मूर्ति को उसने एक फ्रांसीसी को दस हजार रुपये में बेच दी। सोचो, क्योंकि बुढ़िया जानती नहीं थी, सोचो दो रुपये बहुत ज़्यादा होते होंगे, उसे ये नहीं पता कि ये बहुत महंगी मूर्ति है, बेच दी। ठीक है। और अंग्रेजों को तो पता है आपको, अंग्रेजों को शुरू से शौक होता है कि जितनी पुरानी चीज़ें बसती है, मिलती है, उनकी खोज करते हैं, उनके बारे में जानना चाहते हैं हमेशा ही। ठीक है। रुपये में दस हज़ार रुपये में भी नहीं बेचा, दस रुपये दस हज़ार रुपये दिया था फिर भी नहीं बेचा, सॉरी नहीं बेचा, हाँ। और इसी प्रकार दक्षिण भारत की यात्रा कर लेखक ने अनेक ताम्र मूर्तियाँ, हस्तलिखित पोथियाँ, मुद्राएं, मनके, शिला आदि चीज़ें संग्रहालय के लिए प्राप्त की। ठीक है। मतलब जो म्यूजियम, पूरा म्यूजियम तैयार किया था, जहाँ से कुछ मिलता उसको लेके आ जाते और पूरा संग्रहालय यानी कि म्यूजियम जो है कहाँ का, जो वो तैयार करते हैं, इन्होंने विशाल भवन बनवाया था। ये अपन बात करते हैं तो प्रयाग संग्रहालय के नाम से। ठीक है, प्रयाग उत्तर प्रदेश। अब एक एक पहले व्याख्या जान लेते हैं, पूरा चैप्टर समझ में आ जाएगा। सन उन्नीस सौ छत्तीस के लगभग की बात है। मैं मैं मतलब लेके खुद कह रहे हैं, अपने आप ऊपर ले रहे हैं कि मैं पूर्व क्रमानुसार कौशाम्बी गया हुआ था और वहाँ का काम निपटा कर सोचा कि दिन भर के लिए पसोवा पसोवा हुआ हूँ, मतलब पसोवा जगह का नाम है। ठीक है। और ढाई मील, ढाई मील समझते हो ना, ढाई मील से जो है, ढाई मील तो ही है, सौभाग्य से गांव में कोई सवारी इस इक्के पर आई। इक्का समझते हो ना, जो घोड़ा गाड़ी होती है, घोड़ा पीछे जो लकड़ी की बनी होती है उसको खींचता है, उसको बोलते हैं इक्के। इक्के पर इक्के पर आई थी।
उस इक्के को ठीक कर लिया और पसोवे के लिए रवाना हो गया। कील कांटे से दुरुस्त था। पसोवा एक बड़ा जैन तीर्थ है। वहाँ प्राचीन काल से प्रतिवर्ष जैनों का एक बड़ा मेला लगता है, जिसका दूर दूर से हजारों जैन यात्री आकर सम्मिलित इसमें होते हैं। ये भी कहा जाता है किसी स्थान पर एक छोटी सी पहाड़ी थी जिसकी गुफा में बुद्ध देव व्यायाम करते थे। वहाँ एक विषधर सर्प भी रहता था। तो संदर्भ सब में फिक्स हो जाएगा अपना। प्रस्तुत पंक्तियां हमारे पाठ्य पुस्तक अंतराभाग सेकंड में कच्चा चिट्ठा नामक पाठ से संकलित किया गया है, उसमें से इसको लिया गया है। और ये ब्रजमोहन व्यास जी की आत्मकथा मेरा कच्चा चिट्ठा का एक छोटा सा अंश है। प्रसंग, ब्रजमोहन व्यास जी इलाहाबाद नगरपालिका के कार्यपालिक अधिकारी रहे तथा उन्होंने अपने व्यक्तिगत प्रयासों से इलाहाबाद संग्रहालय के लिए पुरातात्विक महत्व की प्रचुर सामग्री एकत्रित कर एक प्रसिद्ध म्यूजियम बनाया। ठीक है, जो अपने पढ़ भी लिया। व्याख्या, व्यास जी बताते हैं कि सन 1936 में प्रसिद्ध बौद्ध तीर्थस्थल कौशाम्बी गए थे, जहां उन्हें कोई काम था। वहां का काम समाप्त करके उन्होंने सोचा कि एक दिन के लिए जैन तीर्थ स्थल पसोवा हो जाता हूँ, जो जहाँ पर बड़े प्रसिद्ध जैन के मंदिर है और जो खूब सारे जैन तीर्थ यात्री वहाँ पर आते हैं। ठीक है, वहाँ हो जाता हूँ। तो वहाँ से ढाई मील की दूरी पर था, वहाँ से मुश्किल से ढाई मील पूरा है। तो सौभाग्य से कोई इक्का सवारी लेकर गाँव में आया था, उससे ही अपने उसी इक्के को तय कर लिया, चलो आप ही चलो, ले, उसको लेके चले गए, इक्के से पसोवा चले गए। पसोवा एक बड़ा जैन तीर्थ स्थल है। वहाँ प्राचीन काल से प्रति प्रतिवर्ष जैनों का बड़ा मेला लगता है, जिसमें दूर दूर से हजारों तीर्थयात्री आते हैं। ऐसे स्थान पर पुरातात्विक महत्व की सामग्री मिलने की आशा रहती है। उन्होंने पसोवा के बारे में ये भी सोच सुना था कि यहाँ पहाड़ी यहाँ पहाड़ी पर एक छोटी गुफा भी है, ठीक है, जिसमें बुद्ध व्यायाम किया करते थे और वहाँ एक जहरीला सर्प भी रहता है। बताओ, बुद्ध जहाँ व्यायाम करते हैं उस जगह भी जाए और जहरीला सर्प भी उन्होंने रहता है वहाँ पर, ऐसा सुना। विशेष में कौशाम्बी जो है वो बौद्ध तीर्थ स्थल तथा पसोवा जैन तीर्थ स्थल है, तथा दोनों आपस में पास पास में बौद्ध और जैन दोनों ही तीर्थ स्थल। और ब्रजमोहन व्यास जी ने अपना संग्रहालय कैसे बनाया, इसका कच्चा चिट्ठा उन्होंने अपनी, कच्चा चिट्ठा का मतलब समझते हो ना, पूरा एक खाका अपनी पूरा उसकी रिपोर्ट इन्होंने बता दी कि मैंने कैसे कैसे, कहते हैं ना आज पूरा कच्चा चिट्ठा खुल जाएगा, मतलब आज दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि इन्होंने कैसे किसी चीज़ को बनाया था, वो सब बातें, ठीक है, उस आत्मकथा में रखा है। और विवरणात्मक शैली और सरल सहज भाषा का प्रयुक्त हुआ है। सेकंड, मैं कहीं जाता हूँ तो छूछे छूछे मतलब खाली हाथ नहीं आता हूँ, ठीक है, नहीं लौटता। यहाँ कोई विशेष महत्व की चीज़ तो नहीं मिली, क्योंकि इनको कुछ ही मिल जाती पुरानी, उसको उठा के ले आते अपने म्यूजियम में लेके लेके आ जाते। पर गांव के भीतर कुछ बढ़िया मणिमूर्तियां, सिक्के और मनके मिल गए। इक्के पर कौशाम्बी लौटा एक दूसरे रास्ते से एक छोटे से गांव के निकट पत्थरों के ढेर के बीच पेड़ के नीचे एक चतुर्मुख शिव की मूर्ति देखी। वह वैसे ही पेड़ के सहारे रखी थी जैसे उठाने के लिए मुझे ललचारी कि उठा लूँ क्या, ठीक है। अब आप ही बताइए मैं करता है तो क्या करता, क्योंकि इनका तो काम ही वही था म्यूजियम बनाने के लिए। यदि चांद्रायण व्रत करती हुई बिल्ली के सामने एक चूहा स्वयं आ जाए तो बेचारी वो अपना कर्तव्य पालन करना पड़ता ही है, क्योंकि फिर तो क्या करेगी फिर, है ना। तो इसके उत्तर उत्तर के इधर उधर देखते हुए उसे चुपचाप इक्के पर रख लिया।
संदर्भ फिक्स है। प्रसंग, ब्रजमोहन व्यास इलाहाबाद नगरपालिका कार्यपालिका अधिकारी तथा प्रयाग संग्रहालय के संस्थापक थे। यहाँ वह संग्रह के काम आने वाली कठिनाइयों का वर्णन करें कि मैंने कैसे कैसे संग्रहालय को, इस म्यूजियम को तैयार किया था। व्याख्या देखो, व्यास जी कहते हैं कि किसी स्थान की यात्रा पर जब मैं जाता हूँ तो संग्रहालय के लिए कुछ लेकर आता हूँ, खाली हाथ नहीं आता। कौशाम्बी की यात्रा पर जब मैं गया था तो वहाँ से पसोवा चला गया, जो एक बौद्ध स्थल था, और जो एक बौद्ध स्थल था, पसोवा तो जैन स्थल था ना, पसोवा चला गया था, चला गया जो एक, और वह पहाड़ी थी। एक सेकंड देख लेते हैं भाई इसको, देखो ये है पसोवा, जैन तीर्थ स्थल पसोवा है, वो जैन है वो ना, ये थोड़ी सी मिस्टेक है, इसको अपन जैन होना चाहिए शायद। वहाँ एक पहाड़ी थी, गांव के कुछ मिट्टी की मूर्तियां, सिक्के और मनके मिल गए। इक्के पर जब कौशाम्बी लौट रहा था तो रास्ते में एक पेड़ के नीचे चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा रखी देखी। मुझे वह मूर्ति जैसे ललचा रही थी, यदि भूखी बिल्ली के सामने चूहा आ जाए तो वह उसे खाकर अपना व्रत तोड़ेगी, सीधी सी बात है। ठीक इसी प्रकार पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं का संग्रह करने वाले मुझे मुझे उस चतुर्मुखी शिव मूर्ति ने ऐसा ललचाया कि मैंने चुपचाप बीस सेर की, बीस सेर मतलब सुनो तो बीस किलो, बीस किलो की इस मूर्ति को उठाकर इक्के पर रख लिया। न कुत्ता भौंका, न किसी ने उन्हें देखा। मैं मूर्ति लेकर इलाहाबाद आ गया और उसे संग्रहालय में रखवा दिया। ठीक है, विशेष में कि जब कोई व्यक्ति लेखक अपने सॉरी कोई लेखक अपने बारे में या अपने मिशन के बारे में स्वयं लिखता है तब उसे आत्मकथा कहते हैं। प्रस्तुत अवतरण उसकी आत्मकथा का ही एक अंश है। शैली विवरणात्मक शैली तथा आत्मकथा शैली का प्रयोग किया गया है, बाकी सरल सहज भाषा है। ठीक है, तीसरा, उसके थोड़े ही दिन बाद गांव वालों को पता चल लग गया कि चतुर्मुख शिव वहां से अंतर, मतलब अब गांव वालों को तो पता रहता है कहाँ मूर्ति रखी हुई थी, गई कहाँ। ठीक है, अंतर्धान मतलब कहाँ गायब हो गई। तो जिस प्रकार भरतपुर राज्य की सीमा पर डकैती होने से पुलिस का ध्यान मान सिंह अथवा उसके सुपुत्र तहसीलदार पर सहसा जाता था, कुछ उसी प्रकार कौशाम्बी मंडल ने कोई मूर्ति स्थानांतरित होने पर गांव वालों का संदेह मुझ पर होता था, मतलब इन व्यास जी पर होता था। और कैसे नहीं हो, क्योंकि मैं काम यही करता था। अपना सोना खोटा तो परखवे का कौन देश दोस्त। ठीक है, तो वही बात है भाई, जिसने सोना खोटा सोना बनाया जो, तो सीधी सी बात है जो बनाने वाले को तो पता ही है ना। तो मैं इस संबंध इतना प्रख्यात हो चुका था कि संदेह होना स्वाभाविक ही था, क्योंकि 95% उनका संदेह सही निकलता था। ठीक है, प्रसंग, कौशाम्बी ने लौटते समय व्यास जी को एक गांव के बाहर पेड़ के नीचे चतुर्मुख शिव की जो प्रतिमा रखी दिखाई दी, वे उसे वहां से ले आए और संग्रहालय में रखवा लिया। फिर व्याख्या में देखो कि चतुर्मुखी शिव गांव से अंतर्धान हो गए, मतलब गायब हो गए। तो इस बात का पता जब गांव वालों को चला तो वे समझ गए कि हो न हो ये काम व्यास जी का ही हो सकता है। जैसे भरतपुर राज्य की सीमा पर डकैती होने पर पुलिस का संदेह किस पर जाता था, वो प्रसिद्ध डाकू थे मान सिंह और उसके पुत्र तहसीलदार पर जाता होता था। ठीक है, उसी प्रकार कौशाम्बी मंडल से पुरातात्विक महत्व की कोई भी वस्तु अगर यदि गायब होती तो लोगों का संदेह ब्रजमोहन व्यास जी के ऊपर जाता।
क्योंकि वे अपने इलाहाबाद संग्रहालय हेतु पुरातात्विक महत्व की सामग्री की तलाश में रहते थे और इसके लिए हर प्रकार के हथकंडे अपनाते थे। इसीलिए चतुर्मुखी शिव की मूर्ति गांव से गायब होने पर गांव वालों को व्यास जी पर संदेह हुआ। वे इस संबंध में कुख्यात हो चुके थे और बात ठीक भी थी, क्योंकि 95% मामलों में उनका ये डाउट या संदेह सही होता था लोगों का। और जब अपना सोना खोटा हो तो परखने वाले का क्या दोष, सीधी सी बात है। वास्तविकता यही थी कि चतुर्मुखी शिव मूर्ति व्यास जी की ही व्यास जी ही वहां से उठा के लाए थे। गांव वाले उसी तलाश में संग्रहालय आज आज धमकी संग्रहालय पहुंच गए कि लाओ साहब हमारी मूर्ति कैसे उठा के ले आए। तो ब्रजमोहन व्यास ने आत्मकथा में अपनी कमियों का उल्लेख भी किया कि मैंने कुछ चोरियां भी की है, गलत मेरी कमियां भी है, और बताया कि पुरातात्विक महत्व की इधर उधर की बिखरी सामग्री को वे किस प्रकार उठा के ले आते थे। भाषा सरल सहज है, विवरणात्मक है, लोकोक्तियों का प्रयोग जगह जगह हुआ है। चौथा, मुखिया ने नतमस्तक होकर निवेदन किया, महाराज मतलब मेरे मस्तक पर हस मामूल चंदन का, कि जब से शंकर भगवान हम लोगों के छोड़ के यहाँ चले आए हैं, गांव भर पानी ने पीसा, वो अहुर तब जब ने पी, जब भगवान गांव ने चली है, अब हम लोगन के प्राण आपके हाथ में है, आप हुक्म दो तो आप भगवान को ले आए जाइए। यदि मुझे मालूम होता कि गांव वालों को उन पर इतनी ममता है तो उन्हें कभी न लाता। मैंने तुरंत कहा आप उन्हें प्रसन्नता ले जाएं। तो ये मतलब अब व्यास जी ने कहा कि ठीक है, क्योंकि लोगों की उन मूर्ति के प्रति, शिव भगवान के प्रति आस्था थी, तो उन्होंने कहा कि जब से शिव भगवान यहाँ से गए तो हमारा तो मतलब कोई हमें रखवाली करने वाला ही नहीं है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल ले जाइए आप, मना ही नहीं किया उन्होंने, ठीक है। कौशाम्बी इलाहाबाद लौटते समय एक गांव के बाहर पेड़ के नीचे चतुर्मुख शिव की प्रतिमा रखी देखकर व्यास जी उन्हें उठा लिए थे और जो संग्रहालय में रखवा दिया था। ये प्रसंग है। व्याख्या, चपरासी ने व्यास जी को बताया कि पसोवे के निकट स्थित गांव से पंद्रह बीस आदमी उनसे मिलने आए हैं। व्यास जी ने उन्हें बुला लिया। मुखिया ने अत्यंत विनम्रता से कहा कि महाराज, जब से शंकर भगवान हमें छोड़कर यहाँ आ गए हैं तब से गांव भर के लोगों ने पानी तक नहीं पिया। अब हम लोगों को प्राण आपके हाथ में है, आप आज्ञा दे तो हम अपने भगवान को साथ ले जाएं। व्यास जी माथे पर चंदन का टीका हमेशा की तरह लगाए हुए थे, इसी कारण मुखिया ने उन्हें महाराज कह दिया, क्योंकि महाराज या पंडित भी लगाते इतने बड़े टीके तो, तो कहा महाराज कह के संबोधित किया कि महाराज आपकी परमिशन तो हम ले जाएं मूर्ति। तो व्यास जी को जब ये पता चला कि गांव वाले अपने शंकर भगवान के प्रति इतनी ममता रखते हैं, तो उन्होंने वह मूर्ति उन्हें सहर्ष वापस कर दी और वे उसे लेकर प्रसन्न होकर चले गए। व्यास जी लिखते हैं कि यदि उन्हें यह पता होता कि इस मूर्ति के प्रति गांव वालों की इतनी ममता है, इतनी आस्था है, तो वे उसको उठाकर नहीं लाते। व्यास जी ने सोचा था कि ये मूर्ति ऐसे ही पड़ी है, कल को खंडर हो जाएगी, इसलिए उसको यहाँ से उठा के सेफ रखा जाए म्यूजियम में, ठीक है, जो आने वाली पीढ़ियाँ उसको देखेगी। लेकिन गाँव वालों की श्रद्धा थी इसलिए वापस देनी पड़ी। विशेष गांव वाले अपने देवी देवताओं के प्रति महत्व है, सॉरी ममत्व रखते हैं। सारे गांव द्वारा पानी तक न पीना इस बात का प्रमाण भी है कि इस हिसाब से देवी देवताओं को उन रेस्पेक्ट करते हैं, सम्मान करते हैं और उनकी आस्थाएं टिकी हुई है। मुखिया की विनम्रता एवं गाँव वालों की ममता देखकर व्यास जी ने चतुर्मुखी शिव की मूर्ति वापस कर दी। विवरणात्मक और शैली सरल, वो आप सब में लिख सकते हो। पांचवा, खेतों की डांट डांट जा रहा था कि एक खेत की मेड़ पर बोधिसत्व की आठ फुट लंबी एक सुंदर मूर्ति पड़ी देखी। कुल मिला के पूरे म्यूजियम की कहानी है ये, जहां भी व्यास जी कुछ मिलता उठा के ले आते। ठीक है, मथुरा के लाल पत्थर की थी, शिव शिवा पर शिवासर के पदस्थल तक वह संपूर्ण थी, मतलब पूरी कंप्लीट बनी हुई थी। मैं लौट कर पाँच छः आदमी और ललका लटका सॉरी लटकाने का सामान गांव से लेकर फिर लौटा। जैसे ही उस मूर्ति को मैं उठ, उठवाने लगा, वैसे ही एक बुढ़िया जो खेत निरा रही थी तमक कर आई और कहने लगी, बड़े चले हो मूर्ति उठावे, मतलब ऐसे कैसे मूर्ति उठा रहे मूर्ति उठा रहे हो आप, ये हमारा है, हमने देवे। दो ही दिन हमारे हमारे घर रुका रुका रहे तब हम इनका सॉरी जो है वो निर्वाह है, ठीक है, सॉरी निकरवाह है। और ये ये नुकसान कौन भरी, मतलब इसका नुकसान कौन भरेगा। मैं समझ गया, बात यह है कि मैं उस समय भले आदमी की तरह कुर्ता धोती में था, इसलिए उसे इस तरह बोलने की हिम्मत पड़ी। सोचा कि बुढ़िया के मुंह लगना ही ठीक नहीं। प्रसंग संदर्भ फिक्स है। प्रसंग व्यास जी प्रयाग संग्रहालय के संस्थापक थे। पुरातात्विक महत्व की इधर उधर जो भी सामग्री उन्हें मिलती थी उन्हें इकट्ठा किया करते थे। इनका कच्चा चिट्ठा इस आत्मकथा प्रस्तुत है। ये तो लगभग सेम डाल सकते हो संदर्भ और प्रसंग। तो व्याख्या, कौशाम्बी और उसके आसपास पुरातात्विक महत्व की प्रभुत्व सामग्री मिल जाती है, क्योंकि ये बौद्ध तीर्थ रहा है। एक दिन कौशाम्बी के आसपास के किसी गांव के खेत की मेड़ पर वह जा रहे थे। एक खेत की मेड़ पर उन्हें बोधिसत्व की लाल पत्थर की बनी आठ फुट लंबी मूर्ति मिली पड़ी दिखी। उसका सिर नहीं था, किंतु अच्छा सिर नहीं था, बाकी शेष भाग पूर्ण सही सलामत था। देखो ऐसा ही लिखा हुआ भी था इसमें, है ना, ये मथुरा के लाल पत्थर के शिवासर है ना, शिवासर के पदस्थल, तो सिर नहीं था, बाकी था उसमें पूरा, तो सिर नहीं था किंतु बाकी सही सही सलामती। वे गांव में आकर पांच छह आदमियों को तथा मूर्ति लटकाने के सामान को लेकर खेत पर लौटे और जब मूर्ति उठाने लगे तो खेत निराती एक बुढ़िया तमक कर क्रोध व्यक्त करती हुई बोली, यह हमारी मूर्ति है, हम नहीं देंगे। दो दिन तक हमारा हल खेत में रुका रहा, तब इसे हमने निकाला है। मतलब खेत की अंदर, क्योंकि वो पूरा बौद्ध स्थल है तो अंदर जमीन में थी, तो इन्होंने जब खेती करे तब वो अंदर से निकाली है। उसका नुकसान की भरपाई कौन करेगा, मतलब खर्चा लगा है हमारी डोकरी ये करिए। तो व्यास जी उनकी बात तुरंत समझ गए और उन दो रुपये देखकर बोला कि ये लो साहब खर्चा देता हूँ आपको, दो रुपये पकड़ो, और मूर्ति उठाने की अनुमति ले ली। व्यास जी उस समय धोती कुर्ता पहने एक आदमी की तरह लग रहे थे, इसलिए बुढ़िया को ये सब कहने का साहस हुआ। उन्होंने बुढ़िया के मुंह लगना उचित न समझा और चुपचाप दो रुपये देकर मूर्ति ले ली। व्यास जी ने किस प्रकार कठिनाइयां उठाकर संग्रहालय की सामग्री दे बताओ। आज भी वो संग्रहालय बना हुआ तो अपन सब देख रहे हैं उसको। तो व्यास जी की कितना प्रयास है, बहुत अच्छी चीज़ है ये। ये खुद से दो रुपये देना, उस टाइम के दो रुपये बहुत ज़्यादा रुपये होते थे, और इस हिसाब से मेहनत करना, लोगों को ला ला के प्रयास करना, वहाँ से जब लाएंगे तो गाड़ी खर्चा भी होता था, और आज वो म्यूजियम सेफ है तो अपन देख पा रहे हैं। तो ये सब बातें ऐसे भले लोग भी खूब हैं। भाषा सरल सरल विवरण तो वो सब डाल सकते हो।
छठा, दूसरे की मुद्रा की झंझनाहट गरीब आदमी के हृदय में उत्तेजना उत्पन्न करती है, उसी का आश्रय लिया। मैंने अपने जेब में पड़े हुए रुपयों को ठनठनाया। मैं ऐसी जगहों में नोट वोट लेकर नहीं जाता, केवल ठनठनाता और उसकी बात ही और होती है। मैंने कहा, ठीक तो कहे तो बुढ़िया, ई दो ही रुपये ले लो, ले तुम्हारे नुकसानों का पूरे हो जाई, ई हिया पड़े अण से करिए, न डेहरी लायक न बंडेरी लायक। तो बुढ़िया को बात समझ में आ गई कि जब रुपया हाथ में आ गया तो बोली, बढ़िया, हम मने ना ही करी तो तुम ले जाओ, ठीक है, मैं मैं तो क्या करूँगी, ले जाइए आप, ये तो फिक्स है। प्रसंग इस अवतरण में लेकर ही बताता है कि उन्हें बोधिसत्व की कुषाणकालिक मूर्ति किस तरह दो रुपयों से प्राप्त हुई। एक बुढ़िया खेत पर पड़ी आठ फुट की वह प्राचीन मूर्ति पुरातात्विक दृष्टि से बेशकीमती थी। बुढ़िया उस पर अपना हक जता रही थी। जब व्यास ने जेब में पड़े रुपयों को खनखनाते हुए बढ़िया बुढ़िया को दो रुपये देकर संतुष्ट किया तो मूर्ति अपने संग्रह ली। हालांकि देखो एक्चुअल में ये सरकार का सामान होता है, जो भी होता है तो गवर्नमेंट उसको कलेक्ट कर सकती है, कोई पैसा ना भी दे बुढ़िया कुछ नहीं कर पाती, लेकिन इन्होंने सोचा कि क्या मुंह लगना है, क्या फालतू में कुछ करना है, चुपचाप दो रुपये दो ले लेके चलते हैं, ये चीज़ होती है। वरना अपन कोई भी संग्रहालय की म्यूजियम की कोई भी चीज़ें होती है अपन नहीं रख सकते, ये पुरानी यादें होती है, इनको अपन उनको लौटानी पड़ती है। व्याख्या, संस्कृत में कहावत है कि उदयजयति दरिद्र परम मुद्राया झणकार, मतलब दूसरे की मुद्रा की झंझनाहट गरीब आदमी के हृदय में उत्तेजना पैदा करती है, बिल्कुल सही है। व्यास जी ने जब खेत की मेड़ पर पड़ी आठ फुट जो लंबी बोधिसत्व की उस प्रतिमा को उठाने का उपक्रम किया, प्रयास किया, तो खेत की मालकिन बुढ़िया ने यह कहते हुए ऐतराज किया कि वह मूर्ति मेरी है और मैं इसे नहीं दूंगी, ये मेरे खेत से निकली है। दो दिन तक हमारा हल रुका रहा, तब हम इसे निकला निकाल पाए थे, हमारा नुकसान कौन भरेगा। तब व्यास ने जेब में पड़े सिक्कों दो रुपये मतलब जो सिक्के थे उनको खनखना कर बुढ़िया के मन में लालच और उत्तेजना उत्पन्न कर दी और उसने दो रुपये देकर कहा, तुम ठीक कहती हो, ये दो रुपये ले लो, इससे तुम्हारा नुकसान भी पूरा हो जाएगा और ये मूर्ति यहाँ से पड़े पड़े जो रुकावट पैदा कर रही है वह दूर हो जाएगी। साथ ही ये तुम्हारे किसी काम की भी नहीं है, न तो कोई देहरी की मतलब स्थान किसी स्थान के ऊपर लगा सकती हो, न छप्पर में बडेरी मतलब मोटा खम्बा जो उसके रूप में लगा सकेगी। बुढ़िया तुरंत मान गई और कहने लगी, मैं मना नहीं करती, आप इसे ले जाएं। इस तरह दो रुपये में वो राजी हो गई और बहस कीमती बोधिसत्व की मूर्ति प्रयाग संग्रहालय तो व्यास जी ने प्राप्त कर ली। विशेष में व्यास जी ने प्रयास वो सभी महत्वपूर्ण मूर्तियां आदि इनसे कौशल प्राप्त की। बोधिसत्व की मूर्ति कुषाणकालीन थी, ये फ्रांसीसी उस मूर्ति के दस हजार रुपये दे रहा था, व्यास जी ने मूर्ति फिर भी नहीं दी। विवरणात्मक शैली, सरल सहज भाषा प्रयोग, ठीक है। सातवां, जिस गांव में भद्रमत का शिलालेख हो सकता है वह संभव है और भी शिलालेख हो। अतः मैं हजियापुर जो कौशाम्बी से केवल चार पाँच मील था गया और मैंने गुलजार मियाँ के यहाँ डेरा डाल दिया। उसके भाई को जो म्यूनिसिपैलिटी में नौकर था, मतलब नगर पालिका में नौकर था, साथ ही साथ ले लिया। गुलजार मियाँ के मकान के ठीक सामने उन्हीं का एक न्यायत पुख्ता सजीला कुआं था। चबूतरे के ऊपर चार पक्के खंभे थे जिनमें एक से दूसरे तक अटपहल पत्थर की बंडर पानी भरने के लिए गड़ी हुई थी। सहसा मेरी दृष्टि एक बंडेर पर गई जिससे एक सिरे से दूसरे सिरे तक ब्राह्मी अक्षरों में एक लेख लिखा था। ये तो फिक्स है, तो प्रसंग हो जाएगा। हजियापुर गांव में भद्रमत का शिलालेख मिला। ये जानकर व्यास जी ने सोचा कि यहाँ और भी शिलालेख मिल सकते हैं और ये सोचकर उन्होंने गांव में गुलजार मियाँ के घर डेरा डाल दिया। व्याख्या, लेखक कहता है कि जब हजियापुर में भद्रमत का शिलालेख मिला तभी उनको लगा कि यहाँ पुरातात्विक महत्व के और भी शिलालेख हो सकते हैं। उनकी खोज में लेखक ने हजियापुर गांव में, जो कौशाम्बी से चार पाँच मील की दूरी पर है, गुलजार मियाँ के यहाँ डेरा डाल दिया। उसके यहाँ साथ गुलजार मियाँ का छोटा भाई था जो इलाहाबाद नगरपालिका में नौकर था। गुलजार मियाँ के घर के ठीक सामने एक पुराना पक्का कुआं था जिस पर चार खंभे थे। चारों खंभों को आपस में बंडेरों से जोड़ा गया था। इनमें से एक बंडेर पर व्यास जी के ब्राह्मी अक्षरों में एक सिरे से दूसरे सिरे तक कुछ लिखा हुआ दिखाई दिया और ये देखकर उनकी तबीयत फड़क उठी और गुलजार मियाँ ने वह बंडेर संग्रहालय के लिए तुरंत निकलवा ली। पुरातात्विक महत्व के उस शिलालेख यानी बंडेर जिस पर वो लेख अंकित था, को संग्रहालय के लिए पाकर व्यास जी को लगा कि भद्रमत का जो शिलालेख उन्हें नहीं मिल पाया था उसकी क्षतिपूर्ति हो गई और यहाँ जो आना है वो सार्थक हो गया। ठीक है, विशेष में व्यास जी ने वही सेम टू सेम विशेष में आप वही चीज़ डाल सकते हो जो पिछले में थी, जो जो प्रयास किए गए। आठवां, उस साल ओरिएंटल कॉन्फ्रेंस का अधिवेशन मैसूर में था। मेरे अभिन्न मित्र कविवर ठाकुर गोपाल शरण सिंह साहित्य विभाग के सभापति थे। एक तो उनका साथ रुचिकर, दूसरे इसके पहले दक्षिण में गया गया नहीं था। प्रशंसा बहुत सुन, सुन रखी थी। ये भी सुन रखा था कि ताम्र मूर्तियाँ और ताम ताल पत्र पर हस्तलिपित पैथियों की वह मंडी है। दोनों का जो प्रयाग संग्रहालय में नितांत अभाव था। उपयुक्त तीनों कारणों में प्रत्येक मुझे प्रलुब्ध करने के लिए पर्याप्त थे, पर तीनों के सामूहिक आकर्षण ने मुझे मैसूर की ओर बरबस खींच लिया। संदर्भ अपना फिक्स है। प्रसंग, व्यास ने ओरिएंटल कॉन्फ्रेंस के अधिवेशन के सिलसिले में अपने मित्र कवि ठाकुर गोपाल शरण सिंह के साथ मैसूर गए। संग्रहालय में ताम्र मूर्तियां और तालपत्र पर लिखी पोथियों का अभाव था और ये दोनों दक्षिण भारत में प्रचुरता से उपलब्ध होने की वजह से संभावना इनके साथ साथ वो दक्षिण भारत में घूमने का भी उनको लालसा थी जो पूरी हो गई। व्याख्या में डाल दो, पूरी बची हुई बात व्याख्या में डाल दो कि उस वर्ष ओरिएंटल कॉन्फ्रेंस यानी कि प्राच्य विद्या सम्मेलन था जो था वहाँ पर, उसका आयोजन मैसूर में किया गया था। लेखक के मित्र प्रसिद्ध कविवर ठाकुर गोपाल शरण सिंह साहित्य विभाग के सभापति थे, वे भी उसमें भाग लेने जा रहे थे। अतः व्यास जी को अपने मित्र का रुचिकर साथ मिल गया, क्योंकि वो दोनों दोस्त थे, दो उनकी भी रुचि थी। और दूसरे उन्होंने सुन रखा था कि दक्षिण भारत ताम्र मूर्तियों और तालपत्रों पर लिखी पोथियों के लिए बहुत फेमस है, मंडी है। तो उन्होंने सोचा कि यार वहाँ चीज़ें मिल जाएगी, अपन ले आएंगे। उन वस्तुओं का व्यास जी के प्रयास प्रयाग संग्रहालय में अभाव भी था, नहीं थी वहाँ पर, जो प्रयाग संग्रहालय में लाके रख देंगे, उन्हें प्राप्त करने का लोभ भी उन्हें था। तीसरे, वे दक्षिण भारत में पहले कभी गए भी नहीं थे, इसलिए इस बहाने दक्षिण भारत में भी जाएंगे, यात्रा कर लेंगे। ठीक है, और तीनों कारणों से उन्होंने मैसूर अधिवेशन में भाग लेने का निश्चय किया।
विशेष व्यास ने संग्रहालय के लिए पुरातात्विक महत्व की सामग्री किस प्रकार इकट्ठी की, इसका कच्चा चिट्ठा, ये सेम टू सेम है, विशेष में आप सब में सेम डाल दो बोले। नौवां, संग्रह में तो आशातीत सफलता हुई, इतनी संख्या में और इतनी महत्वपूर्ण सामग्री आई कि धरते उठाते नहीं बनता था। लगभग 2000 पाषाण मूर्तियां, 5000 मण मूर्तियां, कई हजार चित्र, 14,000 हस्तलिखित पुस्तकें, हजारों सिक्के, मन के मोहरें इत्यादि। इनका प्रदर्शन और संरक्षण कोई हंसी खेल नहीं था। बड़ी बड़ी चीजें हैं भाई, बहुत हजारों में चीजें हैं। लोगों की शिकायत थी कि म्युनिसिपैलिटी में इनके लिए स्थान बहुत छोटा है, बात सही भी थी, जगह छोटी पड़ गई, इतने लिया है सोचो। तो प्रयाग संग्रहालय के पास असंख्य मूर्तियां आदि थी जिनको आठ कमरों में रखना और प्रदर्शन असंभव ही नहीं था, और इस काम के लिए एक विशाल भवन की आवश्यकता थी। व्याख्या देखो कि धीरे धीरे संग्रहालय का संग्रह बढ़ता गया और पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं के संग्रह में आशातीत सफलता मिली। संग्रहालय के पास प्रचुर सामग्री एकत्रित हो गई, जिसमें लगभग 2000 पत्थर की मूर्तियां थी, 5000 मिट्टी, वो पूरा फैक्ट वो का वही है। नगर पालिका ने यद्यपि इसके आठ बड़े कमरे दे रखे थे, पर वे अब स्थान से छोटा पड़ गया। लोगों को ये लगने लगा कि संग्रहालय के लिए पृथक भवन की कमी है तो बनानी पड़ेगी। उनकी बात ठीक भी थी। व्यास ने संबंध में सोचना शुरू कर दिया और पृथक भवन के निर्माण के लिए जगह की धन जगह और धन की व्यवस्था शुरू कर दी। ठीक है, सामग्री इतनी अधिक और हो गई कि चीज़ें इतने प्रकार की थी कि उनका पृथक प्रदर्शन करना भी बहुत मुश्किल हो गया। ठीक है, बाकी सेम ही है, भाषा सरल है। और कैसे कैसे संग्रहित वस्तुओं का संरक्षण के संबंध में व्यास जी की चिंता सता रही है वो इस विशेष में डाल देना। ठीक है, लास्ट दसवां, मैं तो केवल निमित्त मात्र था, अरुण के पीछे सूर्य था। मैंने पुत्र को जन्म दिया, उनका लालन पालन किया, बड़ा हो जाने पर उसके रहने के लिए विशाल भवन बनवा दिया। ये किसकी बात कर रहे हैं? ये कर रहे हैं म्यूजियम की। उसमें उसका गृह प्रवेश करा दिया, उसके संरक्षण परि, परिवर्धन के लिए एक सुयोग्य विभाग डॉक्टर सतीश चंद्र काला को नियुक्त कर दिया और फिर मैंने संन्यास ले लिया। ये फिक्स है। व्यास जी प्रयाग संग्रहालय संस्थापक थे। उन्होंने अनेक कठिनाइयों का बाधाओं का विजय प्राप्त कर संग्रहालय की वस्तुएं इकट्ठी की, उसके लिए पृथक भवन का निर्माण कराया, जो उसके संरक्षण एवं परिवर्धन का उत्तरदायित्व एक सुयोग्य व्यक्ति को सौंप कर संन्यास ले लिया। और अंतरण के इस भाग में इसी वृत्तांत का उल्लेख है इसमें पूरे में। व्याख्या देखो कि व्यास जी प्रयाग संग्रहालय के संस्थापक थे। उन्होंने अत्यंत विनम्रतापूर्वक स्वयं को इस श्रेय से न देते हुए खुद को श्रेय नहीं दिया, ठीक है, और निमित्त पूर्ण घोषित किया। स्वयं को कर्ता ने मानकर केवल कारण माना कि बस मैंने मैंने तो क्या किया, मैं तो कर सकता हूँ और बाकी मैंने नहीं किया, ऐसा ऐसा मान लो। अब बताना उनकी विनम्रता ही है, अन्यथा प्रयाग संग्रहालय की कल्पना भी उनके बिना नहीं की जा सकती थी। सोचो, ठीक है, आकाश में अरुणोदय होते ही अंधकार छंट जाता है, पर वास्तविकता यह है कि अरुण को अपने पीछे सूर्य का बल प्राप्त है। व्यास जी ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने जो कुछ किया उसके पीछे परमात्मा की इच्छा थी, अर्थात भगवान ही करने वाले थे, मेरा मैं तो क्या हूँ, ठीक है, इतना सफल नहीं हो पाता। जैसे हम बच्चों को जन्म देकर उसका लालन पालन करते हैं, जब वह बड़ा हो जाता है तब उसके लिए भवन बनवा कर गृह प्रवेश करा देते हैं। ठीक उसी प्रकार व्यास जी ने भी प्रयाग संग्रहालय को जन्म दिया, उसका संरक्षण प्रवर्धन किया और उसके लिए एक विशाल भवन बनवा दिया। यही नहीं, अब देखो यही नहीं अपितु उस भवन में उसका प्रवेश भी करा दिया, अर्थात संग्रहालय की समस्त सामग्री नवीन भवन में प्रदर्शित संरक्षित कर दी और डॉक्टर सतीश चंद्र कला को काला को इसका संरक्षक नियुक्त कर दिया और इस संग्रहालय के संरक्षण परिवर्तन की जिम्मेदारी सुयोग्य हाथों में सौंप कर, क्योंकि ये जो काला जी हैं बड़े सुयोग्य व्यक्ति थे, खुद ने संन्यास ले लिया और इनको मतलब काला जी को सौंप दिया, खुद का संन्यास ले लिया और अपने कार्य से विरक्त हो गए, विरत हो गए। और ये तो सेम ही विशेष तो ठीक है। अब अपन प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि पसोवा की प्रसिद्ध का क्या कारण था और लेखक वहां क्यों जाना चाहता था। अब सारे आंसर आपको यूं आ आने लग जाएंगे, फटाफट पढ़ लेते हैं कि पसोवा एक बड़ा जैन तीर्थ स्थल है जहाँ प्राचीन काल से प्रतिवर्ष जैनों का एक बड़ा मेला लगता है जिसमें हजारों यात्री आते हैं। इसी स्थान पर एक छोटी सी पहाड़ी की गुफा में बुद्ध व्यायाम करते थे और ये भी किदवंती थी। सम्राट अशोक ने यहाँ एक स्तूप बनवाया था। अब पसोवे में व्यायामशाला और स्तूप के चिन्ह जो तो शेष नहीं है परंतु पहाड़ी अभी तक है। लेखक इस पुरातात्विक महत्व वाले गांव में कुछ पुरातात्विक सामग्री इकट्ठी करने के लिए वहां जाना चाहते थे। समझ गए? कुल मिला के इनको तो लाइब्रेरी और म्यूजियम बनवाना था, बस बात ये है। सेकंड, मैं कहीं जाता हूँ तो छूछे छूछे हाथ नहीं लौटता, मतलब खाली हाथ नहीं लौटता। इससे क्या तात्पर्य है? लेखक कौशाम्बी लौटते हुए अपने साथ में क्या लाए थे? तो लेखक ब्रजमोहन व्यास जी प्रयाग संग्रहालय के लिए विभिन्न प्रकार की पुरातात्विक महत्व की सामग्री तलाशते रहते थे। अतः जहाँ कहीं भी जाते वहाँ से कुछ न कुछ ऐसी सामग्री अवश्य लेके आते जो संग्रहालय में रखी जा सके। इस प्रकार वे खाली हाथ कभी नहीं आते थे, कुछ न कुछ लेकर ही लौटते थे। कौशाम्बी लौटते समय अपने साथ में पसोवा गांव से कुछ बढ़िया मण मूर्तियाँ, सिक्के और मनके लाए थे। मनके तो लाए थे, साथ ही बीस सेर वजन वाली चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा भी ले आए थे जो गांव के बाहर एक पेड़ के नीचे रखी थी। हालांकि वो मूर्ति वापस वो लेके गांव वाले, लेकिन लेके तो आ गए थे, ठीक है। तीसरा, चांद्रायण व्रत करती हुई बिल्ली के सामने एक चूहा स्वयं आ जाए तो बेचारी वो अपना कर्तव्य पालन कर्तव्य पालन करना ही पड़ता है। समझ गए? अभी व्याख्या पढ़ी थी कि जब भूखी बिल्ली के सामने चूहा आ जाए तो वो अपना व्रत तोड़ेगी। तो पसवा ने जब लेखक कौशाम्बी के लिए इक्के से लेट रहा था तो रास्ते में वो मूर्ति जो मिली थी उसको उठा लिया गया ना। तो छोटे से गांव में निकले पेड़ के नीचे चतुर्मुखी शिव की प्रतिमा रखी थी, तो वे उठाने के लिए उन्हें लालचा रही थी। अतः लेखक ने उसे फट उठाकर इक्के पर रख लिया। उस समय अपनी मनोदशा को व्यक्त करने के लिए लेखक ने कहा कि जैसे चंद्रायण व्रत करती है, यानी भूखी बिल्ली के सामने यदि उसका प्रिय चूहा आ जाए तो बेचारी उसे खाकर अपना व्रत करते हुए पालन करेगी। उसी प्रकार पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं के लिए इधर उधर भटकने वाले व्यास जी को सुनसान स्थान पर पेड़ के नीचे अगर ऐसी कोई मूर्ति मिल जाए कैसे मैं छोड़ूंगा। उस प्रतिमा दिख गई तो उठाना लाजमी था, और क्योंकि इसी उद्देश्य से इधर उधर घूमते भी थे, काम भी यही था, अतः उसे उठाकर अपने साथ ले आए, ये काम था। फिर अपना सोना खोटा तो परख परखवैया का कौन दोष, से लेखक क्या तात्पर्य है? मतलब कौशाम्बी मंडल से कोई मूर्ति गायब हो गई, ठीक है, तो गांव वालों को शक हो गया कि संग्रहालय व्यास जी पर जाता है शक, और सही भी जाता था नाइन्टी फाइव परसेंट। और ये सच भी था क्योंकि वे ही पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं की खोज में लगे रहते थे, सबको लोगों को पता था। और इसी सिलसिले में उन्होंने इस लोकोक्ति का प्रयोग किया कि अपना खो, सोना खोटा तो पर, परखवैया का कौन दोष, अर्थात जब अपने में ही कमी हो तो दूसरों के द्वारा उस ओर संकेत करने पर उन्हें भला कैसे दोषी ठहरा सकते हैं, है ना। अपनी वस्तुएं, अपनी वस्तु खोटी है, दोषयुक्त परखने वाले दोष नहीं दिया जा सकता। यही कथन, मतलब जैसे मैंने कहा था ना, अगर सुनार जो है वो सोने में खोट मिला देता है तो सीधी सी बात है, परख के उसको पता चल जाएगा, तो अब आपको उसमें डरने की जरूरत नहीं, आपने गलती करी है, आप तो चोर हैं, ठीक है, ये चीज़ है बनाने वाला। तो गांव वालों ने उपवास क्यों रखा और उसे कब तोड़ा, दोनों प्रसंग स्पष्ट कीजिए। तो व्यास जी किसी गांव के बाहर एक पेड़ के नीचे रखी चतुर्मुखी शिव की मूर्ति को उठा लाए थे, जिसकी पूजा अर्चना करने करने सो सॉरी गांव वाले करते थे पूजा अर्चना। और जब गांव वालों ने इस बात का पता चला कि शिव जी गायब हो गए, अंतर्धान हो गए हैं, दिख नहीं रहे हैं, तो उन्होंने ठान लिया कि जब तक शिव जी वापस नहीं आएंगे तब तक वे उपवास रखेंगे और एक बूंद पानी तक नहीं पिएंगे। और गांव के मुखिया ने व्यास जी के कार्यालय में आकर इस संबंध में उन्हें सूचित किया कि और विनम्र निवेदन किया, अनुरोध किया कि आप हमें शिव जी की मूर्ति को वापस ले जाना दीजिए। जब व्यास जी ने वह मूर्ति उन्हें वापस कर दी तभी गांव वालों ने अपना उपवास तोड़ा। और व्यास जी लिखते हैं कि यदि उन्हें पता होता इस चीज़ का इतना इनकी ममता पर, इनकी ममता है उस मूर्ति पर, तो वे उठाकर लाते ही नहीं। फिर देखो, लेखक बुढ़िया को बोधिसत्व की आठ फुट लंबी सुंदर मूर्ति प्राप्त करने कैसे सफल हुआ, दो रुपए देके, याद है ना। तो पुरातात्विक सामरिक खोज में निकले व्यास जी एक गांव के खेतों के मेड़ों पर भटक रहे थे, तभी उन्हें एक मेड़ पर बोधिसत्व की आठ फुट लंबी मूर्ति पड़ी दिखाई दी, जिस पर सिर नहीं था। यह मूर्ति कुषाण शासक कनिष्क के राज्यकाल के द्वितीय वर्ष में बनाई गई थी। ऐसी पुरातात्विक महल महत्व की मूर्ति को देखकर वे अत्यंत प्रसन्न हुए और जब उसे उठवा कर लाने लगे तो खेत में निराई करती बुढ़िया ने ऐतराज किया और कहा कि ये हमारे खेत से निकली है, हम नहीं देंगे, इसे निकालने में हमारा हल दो दिन तक रुका रहा, नुकसान कौन भरेगा। तो व्यास ने उसे दो रुपये देकर संतुष्ट किया और जब बुढ़िया ने मूर्ति ले जाने की सहमति प्रदान की तो वह मूर्ति अत्यंत मूल्यवान थी। उसके निर्माण का लेख पदस्थल पर अंकित था, ठीक है। और एक फ्रांसीसी जा, जानकार उस मूर्ति के दस हजार रुपये तक देने लग गया, लेकिन व्यास जी ने उस मूर्ति को नहीं दिया और आज इस संग्रहालय में शोभा बढ़ा रही है आज भी, ठीक है। फिर ईमान ऐसी कोई चीज़ मेरे पास हुई नहीं जो उसके डिगने का कोई सवाल नहीं उठता, यदि होता तो इतना बड़ा संग्रह बिना पैसा कौड़ी के हो ही नहीं सकता। के माध्यम से लेखक का क्या कहना चाहते हो, समझते हो? मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि मैं ईमानदार हूँ, जगह जगह चीज़ें उठाई गई, सीधी सी बात है, वरना इतने बड़ा म्यूजियम, इतना बड़ा संग्रहालय नहीं बन सकता था, ठीक है। तो व्यास जी ने प्रयाग संग्रहालय का निर्माण करने और इसमें एक एक वस्तु का संग्रह करने में बहुत श्रम किया, बहुत मेहनत की। यदि ईमान पर टिके रहते तो बिना पैसा कौड़ी खर्च किए इतना बड़ा संग्रहालय नहीं बन सकता था। और वे कहना चाहते हैं, वो कहना चाह रहे हैं, ये चाह रहे हैं ना, वे कहना चाह रहे हैं कि संग्रहालय के निर्माण हेतु मैंने सब कुछ दांव पर लगा दिया, जिसमें ईमान भी शामिल है, और जब ईमान मेरे पास है ही नहीं तो भला रुपयों का लालच देकर कोई मेरा ईमान कैसे डिगा सकता है। यानी कि इन्होंने फिक्स कर लिया था कि मैं मूर्ति नहीं बेचूंगा। दस दस हज़ार रुपये मूर्ति देने लग जाते, अगर सारी मूर्तियां ऐसे उठा उठा के दो दो रुपये में खरीद के बेच दे तो कितने पैसा हो जाता, ठीक है। तो वे जवाब उन्होंने उस फ्रांसीसी को दिया था, फ्रांसीसी को कहा था ये बात, वो दस हज़ार रुपये देने को तैयार हो गया था। तो उन्होंने कहा कि नहीं, जब कहते हैं ना कि जब मेरा ईमान कैसे दिखा सकता है जब मतलब रुपयों का मुझे लालच है ही नहीं तो, ठीक है। तो कहा कि यदि रुपयों की आपके संग्रहालय की कीमत बताऊं तो आपका ईमान डिग जाएगा। तो बुद्ध की उस मूर्ति के लिए दस हज़ार रुपये दे रहा था, जिसे व्यास जी ने मात्र दो रुपये में बुढ़िया से प्राप्त किया था, पर व्यास जी ने उनके पर्याप्त प्रस्ताव को विनम्रता से ठुकरा दिया और आज भी मूर्ति प्रयाग संग्रहालय में शोभा बढ़ा रही है, ठीक है। फिर दो रुपये में प्राप्त बोधिसत्व की मूर्ति पर दस हजार रुपये क्यों न्योछावर किए जा रहे थे? तो बोधिसत्व की जो मूर्ति व्यास जी ने बुढ़िया को दो रुपये में देकर प्राप्त की थी और उस संग्रहालय में रखवा दिया था, उसे फ्रांस का एक डीलर जो संग्रहालय देखने आया था दस हजार रुपये देकर खरीदना चाहता था, क्योंकि वह मूर्ति अत्यंत प्राचीन थी और इसका निर्माण मथुरा के कुषाण शासक कनिष्क के राज्यकाल के दूसरे वर्ष में हुआ था। इस प्रकार का लेख मूर्ति के नीचे लिखा हुआ भी है, डेट वेट सब लिखी हुई है। उत्कीर्ण था। इस पुरातत्व के महत्व की बेशकीमती मूर्ति के लिए फ्रांस डीलर इसी कारण दस हजार रुपये दे रहा था, परंतु व्यास जी ने यह स्वीकार नहीं किया। उन्हें अपना संग्रहालय प्रिय था, उसकी मूर्तियों को वे रुपए के लालच में कैसे बेच सकते थे, इसी कारण उन्होंने दस हजार रुपये की बड़ी रकम की लालच को भी ठुकरा दिया। भद्रमत शिलालेख की क्षतिपूर्ति कैसे स्पष्ट कीजिए। तो देखो, हजियापुर गांव में भद्रमत एक शिलालेख मिला था, किंतु उसे पच्चीस रुपये देकर मजूमदार साहब ने भारत सरकार के पुरातत्व विभाग के लिए खरीद लिया। प्रयाग संग्रहालय में भद्र भद्रमत के शिलालेख पहले से ही थे, अतः अधिक हानि नहीं हुई। व्यास जी ने सोचा कि हजियापुर में और भी पुरातत्व महत्व की सामग्री मिल सक, मिल सकती है, और ये सोचकर उन्होंने गुलजार मियाँ के यहाँ डेरा डाल दिया। उनके घर के सामने कुएं पर चार स्तंभों की जो परस्पर जोड़ने वाली जो बंडेरों में से एक बंडेर ब्राह्मी अक्षरी में लिखे लेख था, व्यास जी बंडेर संग्रहालय के लिए निकलवा ली और इस प्रकार भाद्रमत के शिलालेख की क्षतिपूर्ति पूरी हो गई, ठीक है। और फिर दसवां कि लेखक अपने संग्रहालय के निर्माण में किन किन के प्रति अपना आभार प्रकट करता है और किसे अपने संग्रहालय का अभिभावक बनाना निश्चित होता है। तो लेखक ने प्रयाग संग्रहालय के निर्माण में जिन पर महानुभावों की सहायता और सहानुभूति के प्रति कृतज्ञता ज्ञापित की है, उनके नाम है राय बहादुर प्रसाद कक्कड़, जो कि वहाँ के उस टाइम चेयरमैन थे, his highness Shri Mahendra Singh Judev Nagod Nagod Naresh, Nagaur होना चाहिए, नागौर नरेश देख लेंगे, और नागौद होगा शायद, पता नहीं ना, इसको कंफर्म कर लेना एक बार। नागौद नरेश कमेंट कर दूंगा, गलत हुआ तो सही हुआ तो नहीं करेंगे, ठीक है। और उन्हें सुई के दीवान लाल भार्गवेंद्र सिंह जी, लेखक का स्वाभाविक अदर अर्दली जगदेव, प्रयाग संग्रहालय के संरक्षण एवं परिवर्धन का उत्तरदायित्व व्यास जी ने सुयोग्य व्यक्ति डॉक्टर सतीश चंद्र काला को सौंप दिया और ऐसा सुयोग्य अभिभावक अभिभावक संग्रहालय को देखकर उन्हें एक इस कार्य में संन्यास ले लिया, मतलब निश्चिंत हो गए। ये सब दो चार एग्जाम्पल है, बढ़िया एग्जाम्पल नाम लिख देना। कच्चा चिट्ठा के आधार पर प्रयाग संग्रहालय को ब्रजमोहन व्यास के योगदान प्रकाश डालिए, तो सब कुछ ब्रजमोहन व्यास जी का ये योगदान है, उन्होंने बनाया था।
तो व्यास जी ने पुरातात्विक महत्व की प्रचुर सामग्री को पाने के लिए आसपास की खाक छानी की, मतलब जगह जगह छान मारी की, धीरे धीरे सामग्री इकट्ठी हो गई। साथ ही वे लोभ लालच से भी दूर रहे, क्योंकि एक भी मूर्ति बेची नहीं थी। बोधिसत्व एक कुषाणकालीन एग्जाम्पल दे सकते हो जो दो रुपये में खरीदी, दस हज़ार रुपये में नहीं बेची थी, ठीक है। अपना ईमान नहीं डिगाया। प्रयाग संग्रहालय के नए भवन का निर्माण करवाया, नेहरू जी ने उसका शिलान्यास भी करवाया था और फिर नगरपालिका भवन से संग्रहालय को नवीन भवन में स्थानांतरित कर दिया। सुयोग्य अभिभावक डॉक्टर सतीश चंद्र काला को संग्रहालय के संरक्षण प्रतिवेदन की जिम्मेदारी सौंप कर उन्होंने संन्यास ले लिया और निश्चय प्रयाग संग्रहालय को निर्मित करने में व्यास जी का बहुत बड़ा योगदान है। आज का लास्ट क्वेश्चन कि मैं तो केवल निमित्त मात्र था, अरुण के पीछे सूर्य था। व्यास जी के इस कथन का क्या आशय है? वही बात है कि मैंने सिर्फ कर उसके चरित्र की विशेषता है कि भाई मैंने तो क्या किया, सब परमात्मा करने वाले थे, मैंने एक प्रयास किया है। तो प्रयाग संग्रहालय के लिए पुरातत्व की वस्तुओं के संग्रह और संरक्षण तथा उसके लिए विशाल भवन बनवाने में व्यास जी ने बहुत परिश्रम किया था। इस संग्रहालय को तैयार करने में का श्रेय एकमात्र उनका ही है, परंतु व्यास जी ने इनका श्रेय नहीं लिया, उन्होंने इसका श्रेय ईश्वर को दिया। उन्होंने स्वयं को अरुण ने प्रकाश माना है। अरुण यानी प्रकाश के पीछे सूर्य होता है, सूर्य के तेज से ही प्रकाश संसार में फैलकर अंधेरा दूर करता है। उसी प्रकार लेखक इन अरुण प्रकाश हैं तथा उसको प्रेरित करने वाला सूर्य ईश्वर है और ईश्वर ने प्रयाग संग्रहालय को बनाने का महान कार्य किया है। व्यास जी तो केवल कारण है, इस स्वीकृति से व्यास जी विनम्रता के व्यक्त होती है। जबरदस्त चैप्टर है, आपको एक नॉलेज भी तो मिला ना कि जो प्रयाग संग्रहालय है, प्रयाग जो म्यूजियम है, वो किन के द्वारा बनाया गया है। ये था हिंदी साहित्य का चैप्टर, बहुत ही शानदार। आई थिंक मेरे साथ के साथ आपको याद भी हो गया होगा कंप्लीट। ओके।